हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope you all are doing good. आज हम पढ़ने वाले हैं एक चैप्टर जिसका नाम है टाइम एंड डायरेक्शंस। टाइम यानी कि समय एंड डायरेक्शंस यानी दिशाएं, उनके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। First is time. The position of the sun in the sky helps us to know the time of the day. जो सन की पोजीशन है आसमान में, उसकी पोजीशन से हमें दिन के टाइम का पता लगता है। When the sun rises it is morning. जब सूरज निकलता है वो सुबह का टाइम होता है। It is time for us to wake up and begin our day. वो क्या टाइम होता है? वो टाइम होता है जब हम सुबह उठ जाते हैं और अपना दिन की शुरुआत करते हैं। मॉर्निंग्स आर प्लीजेंट. सुबह जो होती है वो बहुत सुहावनी होती है। When the sun is directly over our heads it is noon. जब सूरज हमारे सिर पर होता है, यानी कि सूरज की जो रोशनी इतनी तेज होती है सीधा हमारे सिर पर पड़ती है, उस टाइम को क्या कहते हैं? नून, यानी कि दोपहर। The sun shines very brightly and it is very hot. उस टाइम सन बहुत हॉट होता है और बहुत तेज चमक रहा होता है। When the sun goes down it is evening. और जब सूरज अस्त हो जाता है वो कौन सा टाइम होता है बच्चे? इवनिंग का, यानी शाम का टाइम होता है। The day ends with evening. और दिन खत्म होने लग जाता है जब शाम होती है। It begins to get dark. जैसे जैसे धीरे धीरे टाइम निकलता जाता है वैसे वैसे अंधेरा होने लग जाता है। When it becomes dark it is night. और जब बिल्कुल अंधेरा हो जाता है तो वो कौन सा टाइम हो जाता है? रात का, यानी कि नाइट का। The moon and the stars appear in the sky. और रात में चंद्रमा यानी कि चांद और तारे वो आसमान में हमें दिखाई देने लग जाते हैं। We have our dinner and get ready to go to bed. और उस टाइम हम क्या करते हैं? अपना रात का खाना खाते हैं, डिनर करते हैं और सोने के लिए रेडी हो जाते हैं। The next day begins again with the rising of the sun. उसके बाद दूसरा दिन आता है, नेक्स्ट डे आता है, जो कि फिर से सूरज के निकलने के साथ शुरू हो जाता है। Clocks and watches tell us the time. हमें टाइम का पता कैसे लगता है? क्लॉक से, वॉचेस से। दीवार पर जो घड़ी होती है उसको क्लॉक कहते हैं और जो हम हाथ में पहनते हैं उसको वॉच कहते हैं। Time is precious and it never comes back. Time बहुत इम्पॉर्टेंट होता है और टाइम कभी वापस नहीं आता। We should use it properly. इसीलिए हमें सोच समझ के समय का यूज़ करना चाहिए। Next is directions.
Direction is the relative position of an object with the other. Direction क्या होता है? दिशा, कि कौन सी ऑब्जेक्ट कौन सी जगह पर रखी गई है। We need directions to find our way. क्यों हमें डायरेक्शंस का पता होना चाहिए? अगर हम कहीं गुम हो जाएं, हमें अपने घर जाना हो, अगर हमें डायरेक्शन का पता नहीं होगा तो हम अपने घर नहीं जा पाएंगे। तो अपना रास्ता ढूंढने के लिए हमें डायरेक्शंस की ज़रूरत होती है। We use our hands to show directions. Our left hand shows the left direction. हमारा लेफ्ट हैंड लेफ्ट डायरेक्शन बताएगा। Our right hand shows the right direction. Right hand right direction बताएगा। The place which we face is in front of us. जो प्लेस, जो जगह हमारे सामने है वो फ्रंट यानी कि सामने वाली जगह है। The place at our back is behind us. और जो हमारे पीछे है, जो हमारे बैक की साइड है, वो कौन सी जगह है? बिहाइंड अस यानी पीछे की जगह। If you turn around these directions will also change. अगर हम टर्न होंगे, अगर हम ऐसे घूम जाते हैं तो भी हमारी डायरेक्शंस चेंज हो जाएंगी। अगर हम ऐसे घूम जाते हैं तो भी हमारी डायरेक्शंस चेंज हो जाएंगी। So there are four fixed और मेन डायरेक्शंस. इसीलिए चार हमारी फिक्स्ड डायरेक्शन होती हैं जिनको मेन डायरेक्शन यानी कि मुख्य दिशाएं भी कहा जाता है। कौन-कौन सी होती हैं ये? East, west, north and south. East यानी कि पूर्व, वेस्ट यानी कि पश्चिम, नॉर्थ उत्तर एंड साउथ इज दक्षिण। Just as the sun helps us is knowing the time, it also provides us the idea of directions. जैसे सन की सहायता से हमें टाइम का पता लगता है, वैसे ही हमें डायरेक्शंस का भी पता लगता है। The sun always rises in the east. If we stand facing the rising sun, east is in front of us. सूरज जो है वो हमेशा ईस्ट से निकलता है, ओके? तो अगर हम ईस्ट को फेस करके खड़े होंगे, वेस्ट इज बिहाइंड अस, तो हमारे अपोजिट क्या होगा? ईस्ट के अपोजिट क्या होगा? वेस्ट, ओके? और जो हमारा लेफ्ट साइड है वो क्या होगा? नॉर्थ। और जो हमारी राइट साइड है वो क्या होगा? साउथ होगा, ओके? तो the sun always sets in the west. इसीलिए सन की डायरेक्शन से भी हमें डायरेक्शंस का पता लगता है, क्योंकि सन हमेशा ईस्ट से राइज होता है और वेस्ट में सन सेट होता है। Now directions can be shown on a map. Directions एक मैप पर भी दिखाई जाती हैं। On a whole map, north is always at the top, while south is always at the bottom, east is to the right and west is to the left. ये देखो, दिस इज द मैप, और मैप में हमेशा टॉप में क्या होगा? नॉर्थ, डाउन में क्या होगा? साउथ, और इधर वेस्ट एंड इधर ईस्ट। ओके, On clear nights, we know the direction by the pole star. It is always shines in the north. अगर क्लियर स्काई होता है, क्लियर नाइट होती है, तो डायरेक्शंस हम पोल स्टार से भी पता कर सकते हैं, क्योंकि पोल स्टार स्टार अपनी जगह पर फिक्स होते हैं। तो पोल स्टार जो सबसे चमकीला तारा होता है वो हमेशा उत्तर दिशा में शाइन करता है। तो अगर हमें एक डायरेक्शन का पता लग जाता है तो बाकी की तीन डायरेक्शन हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके बच्चों, आई होप आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। फिर से इसको रीड करेंगे और एक्सरसाइज की प्रैक्टिस खुद करेंगे।